Avengers Infinity War में जब Thanos Asgardian ship पर attack करता है तो क्यों हमडाल Thor और Loki को save करने की बजाए Hulk को save करता है तो देखो ऐसा है जैसे ही Ragnarok complete हुआ था सारे Asgardian Thor पर depend थे और क्योंकि Thor उस टाइम पर उन सब का leader था इसलिए हमडाल बिना उसकी permission के Thor को कहीं भी नहीं भेज सकता था और रही बात Loki को save करने की तो Loki को अर्थ पर भेजना शायद एक बुरा decision होता और दो Infinity Stones अल्रेडी अर्थ पर हैं ये information सिर्फ हलकी Avengers तक पोचा सकता था कि Thanos उन स्टोंस के लिए अर्थ पर आ रहा है इसके अलावा एक और reason ये भी था क्योंकि हमडाल अल्रेडी काफी सारे Asgardians को Bifrost के तुर अर्थ पर वेज चुका था और Asgard दुबारा से बन सके इसके लिए अर्थ का survive करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था